Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। दर्शकों, कानून की बात करें तो कानून जो है हमें कई तरह के राइट्स देता है, कई तरह की ड्यूटीज जो है हमें रूबरू करवाता है। और कानून के जानकार जो हैं इस वक्त मेरे साथ हैं रिटायर्ड जज Subash Gupta जी हैं। इनसे हम विस्तार से जानकारी हासिल करेंगे। जिस तरह से आर्टिकल 21 की बात करें तो 21 में जो प्रोविजंस हैं उनके बारे में जो है विस्तार से जानकारी हासिल करेंगे और Hand Cuffing को पर्टिकुलर इसके बारे में जानकारी हासिल करना चाहेंगे कि किन किन केसेस में जो है Hand Cuffing होती है और जिस तरह से New Criminal Law जो है वो इंट्रोड्यूस हो चुके हैं, तो क्या बदलाव जो है Hand Cuffing के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें देखने को मिल रहा है। जज साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you, welcome.
तो जज साहब, जिस तरह से आर्टिकल 21 की ही बात करें तो 21 के क्या प्रोविजंस हैं, क्या डिफाइन करता है, और जिस तरह से अब Hand Cuffing की पर्टिकुलर बात करें तो वो भी जो है उसमें बदलाव आया, ये सब जो है दर्शकों के लिए जानना चाहूँगा।
देखिए, बड़ा सिंपल है। आर्टिकल 21 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का है वो प्रोवाइड करता है पर्सनल लिबर्टी, प्रोटेक्शन करता है पर्सनल लिबर्टी और लाइफ की। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बहुत सी जजमेंट्स दी हैं जिसमें इसमें जिक्र किया। और जो आप Hand Cuffing की बात कर रहे हो, तो चेनिंग की बात कर रहे हो, वो उसको फिर एक बैलेंस स्ट्रक करना पड़ेगा। तो किन केसेस में, अ, मुझे Hand Cuffing ज़रूरी है, वो, वो इस BNSS में है। पहले क्या था कि जब Hand Cuffing की बारी आती, बात होती थी तो सुप्रीम कोर्ट का इंडिया ने कहा इसको इनह्यूमन है, चाहे आप चेनिंग करो, हैंड्स करो, उसकी जो लेग्स थी आपको देखा होगा फिर मूवीज़ में भी, और जो पुराना जो नब सुल्तान के टाइम पे, राजाओं के टाइम पे पूरी बेड़ियों में, जो जंजीरों में, बेड़ियों में जकड़ा होता तो Hand Cuffing।
जी। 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 जंजीरों में जकड़ा होता था।
वो अभी पहले क्या था कि पहले उन्होंने कहा कहीं सुनील बत्रा का केस है, प्रेम शंकर शुक्ला का केस है, और भी कहीं एक ये जो कई केस आए, उन्होंने उनमें कहा कि ये इनह्यूमन है, इसको नहीं Hand Cuffing अलोन। और फिर उसके बाद ये जो नेचुरली पुलिस को एग्जीक्यूट करना है, सिविल और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन सुप्रीम कोर्ट अब, तो उन्होंने कहा यार ये मैजिस्ट्रेट डिसाइड करेगा, परमिशन से आप हथकड़ी लगा सकते हो। फिर अब जो जे जो ऐसे मैंने पहले भी आपके वो है कि जब कोई ज़रूरत होती है, जब सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आती हैं और ऐसी सोसाइटी में, तो फिर वो लॉ अवाल्व होता है।
जी।
जो दे थ्री क्रिमिनल लॉ में पहले सेक्शन जो थी, जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर की थी, वो 46 थी कि अरेस्ट कैसे करना है। तो अब वो 43 जो सेक्शन आ गई है BNSS में, भारतीय नागरिक सुर-, जो, अ, सुरक्षा जो संहिता है।
जी। न्याय प्राधिकरण, जी।
तो इसमें क्या है, जो सुरक्षा संहिता में जो इसमें हम ऐसे तो अरेस्ट हाउ मेड इसका टाइटल है, पहले भी अरेस्ट हाउ मेड, कैसे अरेस्ट करना है किसी को, एक तरीका कार है, फिर उसको कहना है कि यू आर अंडर अरेस्ट, या उसको अगर वो अपोज करता है, असिस्ट करता है, तो उसको फिर आप फोर्स यूज़ करके उसको पकड़ के वो रख सकते हैं।
जी।
तो लेडीज़ के बारे में है कि उसको टच नहीं करेगा, अगर अरेस्ट करनी होगी तो लेडी कांस्टेबल ही होगी।
जी।
इसमें जो Hand Cuffing की बारे बात आई है तो आप देखते हो कई लोग हैं जो बहुत सख्ती से हैबिचुअल क्रिमिनल्स हैं, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में इन्वॉल्व हैं, जो जी हमारे जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, पॉक्सो के अक्यूज्ड हैं, जो बच्चों की प्रिवेंशन ऑफ सेक्सुअल जो असॉल्ट वगैरह के केसेस हैं, रेप केसेस में हैं, तो वो स्पेसिफिक कर दिए हैं।
जी।
मैं थोड़ा सा अगर आप चाहेंगे तो मैं पढ़ दूंगा ताकि ये ज़्यादा नहीं है।
जी।
पुलिस ऑफिसर में डिस्क्रिशन किसकी है, वो चाहे वो हैंडकफ करे ना करे, keeping in view the nature and gravity of the offence.
या ना बिल्कुल।
कितना ये कानून, और फिर ग्रेविटी, और फिर उसको स्पेसिफिक कर दिया है कि किन केसेस में वो Hand Cuffing कर सकता है as a matter of right while effecting the arrest of person who is habitual repeated, जैसे मैंने जुबानी बोला, ऑर्गेनाइज क्राइम है, ऑफेंस ऑफ टेररिस्ट कमिट किया है, और एसेट अटैक का केस है, काउंटरफीटिंग ऑफ जो नकली करेंसी वाले अक्यूज्ड हैं जी, जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में है, जो मतलब बच्चों को अगवा कर लेते हैं, और तो सेक्सुअल ऑफेंसेस मैंने बोल दिया पहले ही, तो कुछ ऑफेंसेस हैं जो स्टेट के अगेंस्ट, तो इन लोगों को उन्होंने कहा कि ये इसमें कर, बाकी डिस्क्रिशन उसकी है।
जी। जी। उठाते हैं, बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
पहले क्या करते थे, जहाँ नहीं Hand Cuffing होती तो एस्कॉर्ट पुलिस का जाता था।
बिल्कुल।
दो टाइम पे ज़्यादा आपने देखो, जब रेस्ट करना हो उस, उस वक्त जैसे मैंने कहा, तो जब कोर्ट में पेश करना है, चाहे वो ट्रायल के दौरान है, जहाँ रिमांड लेना है उसको पेश करना, तो पेश करने का ढंग क्या था इन केसेस में, वो Hand Cuffing है, और वो उसके पहले एस्कॉर्ट जाते थे, उसके पास पाँच छः होता, बहुत खर्चा होता था, कहीं पर भाग जाते थे अक्यूज्ड, और ख़ासकर जो शातिर लोग होते थे।
जी। बिल्कुल। जी। जी।
और एक मैं एक और बात करूँ, सोसाइटी में, तो आपका एपिसोड लंबा ना हो जाए, सोसाइटी में एक स्टिग्मा समझा जाता है कि डेरोगेट, हाँ जो क्राइम पे जीते हैं, those who live on crime, जो ऑर्गेनाइज्ड है, वाइट कॉलर हैं, दूसरे हैं उनको भंके ही करना।
जी।
लेकिन जो एक हमारी ट्रेडिशनल सोसाइटी है इसमें एक बुरा समझा जाता है, डेरोगेटरी
जी। बिल्कुल, इसमें प्रभाव जो है हमारी सोसाइटी में निसंदेह पड़ता है। जैसा मैं ये भी जानना चाहता हूँ, क्या मेल, क्या फीमेल या फिर बच्चों के लिए अलग से प्रावधान है?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इन्होंने अक्यूज को अक्यूज कर कहा है। हाँ, ऑफेंस स्पेसिफिक है, क्या है मतलब आप क्राइम सेंट्रिक है, वो नहीं है मतलब ये।
जी।
और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट उसमें तो अरेस्ट जरूरी भी नहीं है कहीं के, और बड़ा वो उसको रिमांड होम में लेना है, दूसरा उसको जेल में दूसरे अक्यूज के साथ नहीं रखना है जो जुवेनाइल।
जी। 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 जी।
और वुमेन की अरेस्ट का भी एक तरीका है, तो उसको वो ज़्यादा प्रेफरेबली वही है कि उसमें जो उन लोगों को, बच्चों को, जो वीमेन है, इसको थोड़ा सा, लेकिन इसमें स्पेसिफिक वो वाली बात नहीं है ये उसमें नहीं है, लेकिन डिस्क्रिशन किसके पास है?
जी। जी।
पुलिस के पास।
बिल्कुल।
पुलिस चाहे इन केसेस में भी वो अपने तौर तरीके से कर सकती है।
जी।
तो जहाँ उसको लगता है कि यार ये भाग जाएगा, ये एस्केप करेगा, और ये हो सकता है कि मतलब डेंजरस हो जाए सोसाइटी की, अगर भाग जाएगा, कई बार उसको पकड़ना है, पकड़ने में ही वो इनकाउंटर होते हैं, आपको देखा है इनकाउंटर में वो पकड़ने जाते हैं, आगे से हो जाता है उसको जो अटैक कर देते हैं, फिजिकल असॉल्ट हो जाता है, कई बार क्रॉस फायरिंग हो जाती है।
जी। बिल्कुल।
तो उन केसेस में ये जो ये जो क्राइम लिखे हैं स्पेसिफिक, जो सेक्शन 43 सब सेक्शन 3 में है, ये स्पेसिफिक इसलिए लिखे हैं कि ये जे जे लोग हैं ये समझ लें कि भाई Hand Cuffing, ये जो इस किस्म का जो अपराध करोगे तो हैंड स्टिक वो नहीं कहोगे हमें सोसाइटी में हमारी ये डिफेमेशन हो गई, हमारी रेपुटेशन डाउन हो गई, भाई आपने क्राइम ऐसा किया है।
जी। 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 बिल्कुल।
तो
जज साहब, जो पहले कानून था और अब जो कानून है, इसमें मेन जो है वो बदलाव क्या आया है?
बदलाव कुछ नहीं, पहले भी परमिशन देते थे मैजिस्ट्रेट, और इस किस्म के क्राइम जहाँ कोई भी क्राइम था जिसमें देखते थे कि ये यार जो क्रिमिनल है ज़्यादा सा क्रिमिनल सेंट्रिक, ये एग्रा वो है थोड़ा एग्रेसिव है, ये शातिर किस्म का है, जो भाग ना जाए तो और आपने देखा होगा जो ये मैंने बोले ऑर्गेनाइज क्राइम वाले करेंसी, ये ऑर्गेनाइज्ड लोग हैं सर जो एक ऑर्गेनाइज क्राइम करते हैं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल
ये ये रेप है, दूसरा है, ये एक ग्रेविटी इसकी ज़्यादा है, इन केसेस तो करना ही करना है। तो बाकी केसेस में अगर कोई समझे जो रिमांड के टाइम पे उसको कोर्ट में प्रोड्यूस करना है या अरेस्ट करना है, तो वो जितनी ज़रूरत है उसके बाद पुलिस ऑफिसर ये कर सकता है, अरेस्ट कर सकता है, उसको जेब जो Hand Cuffing कर सकता है।
जज साहब, Hand Cuffing रिमूवल की एप्लीकेशन जो है वो पहले दी जाती थी, क्या अभी भी जो है इस तरह की एप्लीकेशन जो है हम मूव कर सकते हैं?
नहीं देखिए, वही यही यही जो चीज़ें ख़त्म की ना, पहले जो जजमेंट आई ना सुप्रीम कोर्ट, उसके पहले कोई राइट नहीं था पुलिस को, कोई डिस्क्रिशन नहीं थी Hand Cuffing की। हाँ, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई तो वो परमिशन लेते थे मैजिस्ट्रेट से, जज से, उसको Hand Cuffing करने के लिए। तो जो आपने बात की तो डिफेंस काउंसिल जहाँ अक्यूज अपनी तरफ से देता था, जनाब मुझे Hand Cuffing नहीं करें, और रेफरेंस देता था सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में, जैसे सुनील बत्रा की बात या प्रेम शंकर शुक्ला, और भी बड़े केस थे जिसमें वो रेफरेंस देते थे कि जनाब ये article 21 of constitution of India जो हमें लिबर्टी देता है, हमारी प्रोटेक्शन करता है, जो पर्सनल, पर्सनल जो हमारी लाइफ है और पर्सनल लिबर्टी, तो वो जज साहब फिर देखते थे।
बिल्कुल।
फिर डिस्क्रिशन किसके पास थे? जज के पास थे Hand Cuffing. तो लेकिन इसके मुताबिक डिस्क्रिप्शन किसके पास गई अभी जो 43 जो बी एन एस एस में आया सेक्शन आई, जो सब सेक्शन थ्री, इसमें चलेगी पुलिस के पास। उन्होंने स्पेसिफिक ऑफेंस भी कर दिए। तो ये जो आपने तो ये लॉ चेंज है, तो इसमें ग्रेविटी देखी, वो पहले ही हमने स्टार्ट में ही पढ़ दिया, तो मुझे लगता है ये काफ़ी है जो है ना।
जी। जी। बिल्कुल जज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें समय दिया। और जिस तरह से Hand Cuffing की बात करें तो हमारे सोसाइटी में इसका जो है एक अच्छा खासा जो है वो प्रभाव पड़ता है। एक पर्टिकुलर इंसान की बात करें या फिर एक्यूज की बात करें तो उस पर जो है उसकी लाइफ पर जो है एक खासा Hand Cuffing का जो है प्रभाव पड़ता है। लेकिन जिस तरह से यहाँ पर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है या फिर स्पेसिफिक क्राइम है, इस पर बिल्कुल क्लियर हो गया है कि अगर कोई एक्यूज है तो उसको Hand Cuffing का सामना, हथकड़ी का सामना जो है करना पड़ेगा। फिलहाल करण सिंह और मुझे यानी रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत और आप देखते रहें Excelsior News.